बच्चों आज आपके लिए बार्षिक परिच्छा कच्छा साथ का हमारा इतिहास योग नागरिश सास्त्र का पेपर लेकर आया हूँ एक्जाम देने से पहले एक बार जरूर प्रस्ण पत्र देख कर जाना यही प्रस्ण पत्र आपके विद्याले में आया हुआ है यदि आप उससे जुड़े रहते हैं तो आपको प्रतिवर्स अर्धवार्षिक और बार्षिक कच्छाओं का आपको पेपर मिलेगा तथा साथ साथ इस चैनल में आपके सभी विश्यों की पढ़ाई भी की जाएगी पहला प्रस्ण है फिरोजपूर्णगर की अस्थापना की थी चार बिकल्ब दिये गए हैं इनमें से एक बिकल्ब सही है जो सही हो उसके किक करना है दूसरा है सतनामियों ने किसके समय में विद्रो किया चार बिकल्ब दिये गए हैं एक बिकल्ब सही है तीसरा फतेपु सीकरी का निर्मान कराया बहुत important question है इसको जरूर देख कर जाना तहकीक ए हिंदी पुस्तक लिखी थी चार बिकल्ब दिये गये हैं उनमें से एक सही है दिल्ली सल्तनत का कौन सा सुल्तान लाख बक्स के नाम से जाना जाता है किस मुगल सासक ने बिदेशी कंपनियों को भारत में ब्यापार करने की इजादत दिती लिखिए चांद बीबी कौन थी जैपूर में भी हवा लेने के लिए पंच महल की तरह एक इमारत है उसका नाम लिखिए बहमनी बंस का संथापा कौन था लोदी बंस का संथापा कौन था पी टी ओ प्लीज टर्ण ओबर ते हम प्रश्ण पदर को पलट रहे हैं लग हुत्री प्रश्ण है जमानत किस प्रकार दि जाती है क्या आप संसद में विदेयक पेश कर सकते हैं क्यों मुगल काल को स्वर्ण युक क्यों कहा जाता है औरंग जेव ने मुहत सिब की निवक्ति क्योंकी थी अकबर ने अपना समराज बढ़ानी की क्या नीत अपनाई विश्त्रित उत्री प्रस्ण है कोई दो प्रस्ण करना है तीन दिया गया है दो ही करना है लोग अदालक की अस्थापना क्यों की गई बहुत इंपर्टेंट है इसके बारे में जरूर देख कर जाना मुगल काल में समाजिक सांस्कृतिक समन्वे के विशय में संचेब में लिखो प्रजा की भलाई के लिए सेर साह ने क्या किया सल्तनत काल में उद्यों गयों व्यपार पर संचित टिपड़ी लिखिए और इस तरह से आपका प्रश्ण पत्र समाप्त हुआ यह आप मुसे जुड़े रहते हैं तो पूना बता रहा हूं कि प्रदिवार्स अर्धवार्सिक और बार्सिक का माजाल पेपर तो मिलेगा ही सीधे च अच्छा लगा हो तो लाइक करना सब्सक्राइब करना सेर करना जय हिंद जय भारत